युक्रेन युद्ध में तुर्की ने एक सधा हुआ पक्षपनाया था तुर्की के राश्पती तैयप एर्दोगन ने कई बार रूस्त के राश्पती व्लादिमिर पुतिन से बाचीत की मेज पर आने की अपील की थी लेकिन नेटो में रहते हुए गाजा युद्ध में तुर्की का रुख एक दम उलट है तुर्की हालिया दिनों में ना सिर्फ अमेरिका के खिलाफ गोल बंदी कर रहा है बलकि वो इसराइल के खिलाफ मुस्लिम देशों से एक जुठ होने की अपील भी कर रहा है जिसकी वज़ा से अमेरिका काफी परेशान है और आब इसी कड़ी में तुर्की के राजपती तैयप एर्दोगन ने एक ऐसा एलान किया है जो मिडलीस्ट में अमेरिका की विदेश नीती के खिलाफ जाता हुआ दिख रहा है दर असल एर्दोगन ने Organization of Islamic Cooperation यानी OIC से गुजारिश की है कि वो गाजा युद को लेकर एक शिखर सम्मेलन बुलाए जिससे इस युद पर चर्चा हो सके इसके अलावा एर्दोगन ने मुस्लिम देशों से ये भी अपील की है कि वो इसराइल के साथ अपने गठबंदन को कमजोर करे जिसे वो इसराइल का विस्तार बताते हैं और इसको लेकर एर्दोगन का कहना है कि इसराइल येरुशिलम में अलाकसा मौस्क पर हमले करके अपनी विस्तारवादी नीती को आगे बढ़ा रहा है तुर्की का कहना है कि येरुशिलम और मस्जिद जिसे यहूदियों के लिए टेंपल माउंट के नाम से जाना जाता है वो एक लाल रेखा थी जिसे इसराइल पार करने की कोशिश कर रहा है एर्दोगन का OIC से कहना है कि OIC जिसका करतव येरुशिलम के मुद्दे का ध्यान रखना है उसके लिए इन हमलों के प्रती उदासीन रवय अपनाना अगल्प निये है ये जरूरी है कि संगठन बिना समय गवाए नित्रत स्तर पर बैठक करे एर्दोगन का आगे कहना है कि तुर्की हौग में अंतरराश्चेन आयले में तुर्की अमेरिकी मूल की महिला की इसराइल द्वारा हत्या के खिलाफ अपील करेगा जिसकी मौत वेस्ट बैंक में एक प्रदर्शन के दौरान हुई थी हम प्रत्यक कानूनी उपाय करेंगे इसराइली नित्त नरसंगार कर रहा है जिसके लिए अपरादों के बतले उसे जवाब दे ठहराया जाएगा हालकि ये पहली बार नहीं है जब तुर्की ने गाजा या फिर हमास को लेकर कुछ कहा हो बलकि हालिया दिनों में तुर्की के भीतर अमेरिका के खिलाफ कई विरोध प्रदर्शन हुए है दो सितमबर दो हजार चॉबेस को तुर्की के इसमिर शहर में दो अमेरिकी नौसेनिकों को पकड़ कर प्रदर्शन कारियों ने उनके साथ हात अपाई तक की थी बड़ी बात यह है कि नेटो में तुर्की दूसरा ऐसा मुस्लिम देश है जिसने अमेरिका और इसराइल के खिलाफ खुले तोर पर मोड़चा खोला हुआ है झाल